दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी लाजवाब आयुर्वेदिक रेमेडी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आपके लिवर को अंदर से मजबूत बनाने का काम करती है। आपके लिवर के अंदर अगर सूजन है तो उस सूजन को कम करती है। अगर आपको फैटी लिवर की प्रॉब्लम है, यानी आपके लिवर के चारों तरफ फैट डिपॉजिट हो गया है और उसकी वजह से वो काम नहीं कर रहा है ठीक से, तो उसको भी ये काफ़ी हद तक ठीक कर सकती है। और इसके साथ साथ अगर आप शराब का सेवन करते हैं या इस तरह की दूसरी हार्मफुल चीज़ों को लेते हैं जो कि आपके लिए हेपेटोटॉक्सिक होती हैं, आपके लिवर को डैमेज करने का काम करती हैं, तो ऐसे केस में भी ये आपके लिवर को काफ़ी अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट करने का काम करती है। इसके साथ साथ वीडियो में दोस्तों मैं आपको कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स भी बताऊंगा जो कि आपके लिवर हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए आपको फॉलो करने चाहिए और अपने लिवर की हेल्थ को मेंटेन रखने के लिए भी फॉलो करने चाहिए। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha. दोस्तों, लीवर हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का किंग है, यानी राजा है। आपके डाइजेशन के अंदर कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो, उसका किसी ना किसी तरीके से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रिलेशन आपके लिवर से होगा ही होगा। अगर आपको गैस की शिकायत रह रही है तब भी हो सकता है आपके लिवर की वजह से हो रही हो। अगर आपके पेट में एसिडिटी रहती है, ज़्यादा इंडाइजेशन हो रहा है, तो हो सकता है कि आपका लिवर ठीक से काम नहीं कर रहा हो। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो रही है तब भी हो सकता है कि आपके लिवर के अंदर कोई दिक्कत है, या फिर अगर आपको भूख नहीं लगती है तब भी हो सकता है कि आपका लिवर जो है वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। दोस्तों, लिवर जो है ये सिर्फ आपके डाइजेशन से ही रिलेटेड नहीं है। लिवर के और भी बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं जो कि हमारी ओवरऑल बॉडी के लिए, हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए ज़रूरी होते हैं। लिवर के अंदर आपके कोलेस्ट्रॉल का सिंथेसिस होता है, यानी जो कोलेस्ट्रॉल है वो आपके लिवर के ही अंदर पैदा होता है, वहीं पे इसका मेटाबॉलिज्म होता है। और इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट हार्मोन्स भी हैं हमारी बॉडी में जो कि लिवर के अंदर बनते हैं। तो इसलिए आप कह सकते हैं कि अगर आपके लिवर के अंदर कोई भी प्रॉब्लम पैदा होती है तो उसका असर सिर्फ आपके डाइजेशन पे ही नहीं रहता है, बल्कि इसके साथ साथ आपकी बॉडी के और भी बहुत सारे सिस्टम्स हैं वो भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। और आपके लिवर का ख़राब होना इसीलिए कहते हैं कि जानलेवा भी हो सकता है। दोस्तों, अगर आपका लिवर कमज़ोर है या उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव जो उसको लिए होती हैं वो होती हैं आयुर्वेदिक दवाइयाँ या फिर यूनानी दवाइयाँ। जी हाँ, मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आपको लिवर की कोई भी प्रॉब्लम हो तो सबसे पहली चॉइस आपकी होनी चाहिए आयुर्वेदिक या फिर यूनानी दवाई। वैसे तो बहुत सारी अलग-अलग आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं मार्केट में जो कि आपके लिवर को ठीक करने का दावा करती हैं, लेकिन प्रैक्टिकली मैंने ये पाया कि आजकल जितनी भी दवाइयाँ अवेलेबल हैं उनमें से मोस्टली दवाइयाँ ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हैं जितनी कि एक ज़माने में हुआ करती थी। इनफैक्ट लिव 52 जो कि बहुत ही पॉपुलर है और मोस्टली लोग आराम से उसको इस्तेमाल करते हैं और बहुत ट्रस्ट भी करते हैं उसके ऊपर, आजकल मैं ये देख रहा हूँ कि लिव 52 से भी उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिल पा रहे हैं और पेशेंट्स की जो प्रॉब्लम है वो ठीक नहीं हो पा रही है।
ऐसे में पिछले दो तीन साल से मैं तलाश में हूँ किसी ऐसे सप्लीमेंट की, किसी ऐसे फॉर्मुलेशन की जो कि लिवर के लिए इफ़ेक्टिव हो और आपको आराम दिलाए। इन पिछले दो तीन सालों में मैंने बहुत सारे अलग अलग फॉर्मुलेशंस को ट्राई किया और उनके रिजल्ट्स को एनालाइज किया और उसके बाद जो रिजल्ट्स मुझे मिले दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग और सरप्राइजिंग थे, क्योंकि मुझे एक ऐसे सप्लीमेंट के बारे में, एक ऐसे फॉर्मुलेशन के बारे में मालूम चला जो कि ना तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर था और ना ही मास स्केल पे बनाया जाता था, और शॉकिंगली ये सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव निकला। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मुझे पहले से फॉलो करते आए हैं और मेरी पुरानी भी बहुत सारी वीडियोज़ आपने देखी हैं लीवर के ऊपर, तो आप जानते होंगे कि मैं कई बार पहले भी रिकमेंड कर चुका हूँ एक सिरप जिसका नाम है क्वालिव जेड सिरप। ये क्वालिव जेड सिरप एक आयुर्वेदिक सिरप है, एक सप्लीमेंट है जो कि सैंतीस जड़ी बूटियों से मिलाकर बनाया जाता है और इसकी इफिकेसी जो है वो ज़बरदस्त है और इसी वजह से मैं कई बार इसको रिकमेंड करता रहता हूँ। और आपको बताता चलूँ कि ये जो सप्लीमेंट मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, इस कंपनी से मुझे कोई फाइनेंशियल बेनिफिट नहीं मिलता है। ये मैं अपना रिव्यू आपको दे रहा हूँ, अपना एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ ताकि आप लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों, ये बहुत ही छोटे छोटे बैचेस में बनाया जाता है। जहाँ तक मैंने इसकी रिसर्च करी है तो इसके छोटे छोटे बैचेस बनाने का जो कारण है वो ये कि जो प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ है वो बहुत ज़्यादा ना हो, यानी ज़्यादा दिन आपका जो प्रोडक्ट है वो गोडाउन्स में ना पड़ा रहे और जितनी जल्दी हो सके आपके कस्टमर तक, आपके यूज़र तक वो पहुंच जाए। और इसीलिए शायद ये लोग ओपन मार्केट में इसको सेल नहीं करते हैं, ये सिर्फ आप डायरेक्टली इनकी वेबसाइट से ही परचेज़ कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट को जिनको भी मैंने दिया है उनको बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स मिले हैं और लीवर की करीब करीब सभी तरह की प्रॉब्लम्स में ये काम करता है। चाहे आपको फैटी लीवर की दिक्कत हो, चाहे आप शराब का सेवन ज़्यादा करते हैं उसके कारण से आपके लीवर में डैमेज होने लगा है, चाहे आप तंबाकू का सेवन करते हैं उससे आपका लीवर डैमेज हो रहा है, चाहे आपके लीवर के अंदर सूजन है, चाहे आपको पीलिया की शिकायत है, या फिर अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं भी है और आपको इसको एज अ प्रिवेंटिव मेजर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उस केस में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही बढ़िया डिटॉक्सीफाइंग एजेंट भी है, यानी आपके लीवर के अंदर से जो टॉक्सिन्स होते हैं उनको भी साफ करने का काम करता है, जिसकी वजह से उसकी हेल्थ मेंटेन रहती है। तो अगर आपको कोई भी दिक्कत है लीवर की, उसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर करिए। I am sure कि अगर इस सिरप को आप ट्राई करेंगे तो इससे आप डिसअपॉइंट नहीं होंगे। इसकी डोज बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको क्या करना होता है, आपको सिर्फ इसके पाँच से दस एम एल लेने होते हैं दिन में दो टाइम। ये कैप इसके साथ मिलता है तो इससे आप अच्छे से मेजर कर सकते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब भी इसको आप इस्तेमाल करें तो पहले अच्छे तरीके से शेक कर लीजिए, उसके बाद इसमें से पाँच से दस एम एल लीजिए, आधा कप पानी के अंदर इसको मिलाइए और खाना खाने के बाद दोपहर को और रात को दिन में दो टाइम इसको आप इस्तेमाल कीजिए। एंड I am sure कि आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स मिलेंगे। इसको अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं या इसके बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं कि क्या-क्या इसमें डाला गया है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं और, और क्या-क्या फ़ायदे इससे आपको मिल सकते हैं, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर पिन कमेंट में देखिए, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली आप इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं या फिर इसको आप ऑर्डर भी इनकी वेबसाइट से कर सकते हैं। दोस्तों, अपने लीवर को हेल्दी बनाए रखने के लिए और उसको मेंटेन रखने के लिए आयुर्वेदिक दवाइयों के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स भी हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी हैं जिनका आपको ख़ास ध्यान रखना चाहिए।
सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप अल्कोहलिक हैं तो उस केस में आपको अपने अल्कोहल की क्वांटिटी के ऊपर ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, उस पर नज़र रखनी चाहिए कि आप कितना ले रहे हैं। अक्सर हम लोग ये मानते हैं कि जो लोग बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अल्कोहल लेते हैं या बहुत ज़्यादा बड़े वाले पियक्कड़ होते हैं, सिर्फ उन्हीं के लिवर में डैमेज होता है। अगर आप थोड़ा बहुत कभी-कभी अल्कोहल लेते हैं तो उससे आपको कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन दोस्तों, अगर आप स्टडीज़ पे बिलीव करते हैं तो आप जान जाइए कि अगर आप एक दिन में 120 एम एल अल्कोहल भी लेते हैं तो ये भी आपके लिवर को डैमेज करने के लिए काफ़ी होता है। और अगर आप लेडी हैं तो ये क्वांटिटी घटकर 60 एम एल पर रह जाती है। तो इसलिए आपको अपने अल्कोहल की कंजम्पशन के ऊपर पूरा ध्यान रखना चाहिए और जितना कम से कम हो सके उतना कम से कम आपको अल्कोहल लेना चाहिए और रोज़ाना तो कभी भी नहीं लेना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जिसका आपको ख़ास ध्यान रखना है वो ये कि आप जो भी चीज़ खाते हैं, चाहे वो फ्रूट्स हों या वेजिटेबल्स हों, जो भी चीज़ आप मार्केट से लाते हैं उसको पहले आप अच्छी तरीके से धो लीजिए, क्योंकि जितने भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं इनको उगाने के लिए आजकल पेस्टिसाइड्स और बहुत सारे अलग-अलग केमिकल्स का इस्तेमाल होता है जो कि आपके लिवर को डैमेज कर सकते हैं। इन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को ज़्यादा अच्छा तो ये है कि आप करीब आधा घंटा एक घंटे के लिए पहले पानी में भिगो दें और उसके बाद उसको अच्छे तरीके से मल मल के धोकर फिर इस्तेमाल करें। लेकिन अगर इतना टाइम आपके पास नहीं है तो कम से कम 5-7 मिनट उसको अच्छी तरीके से साफ़ पानी में ज़रूर धो लें, ताकि ये जो पेस्टिसाइड्स हैं या टॉक्सिन्स हैं, केमिकल्स हैं, वो उसमें से निकल जाएं और आपके लिवर को ख़राब ना कर सके। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको हेपेटाइटिस ए, बी और सी के टीके फ़ौरन लगवा लेने चाहिए। दोस्तों, हेपेटाइटिस ए, बी और सी ये तीनों ही बहुत ही ज़्यादा कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं, यानी एक से दूसरे में फैलने वाली बीमारी है और ये आपके पसीने से, आपके बॉडी फ्लूइड से और अनसेफ सेक्स से आराम से फैल सकते हैं। तो इसलिए आपको फ़ौरन इन तीनों के टीके लगवा लेने चाहिए। ये तीनों ही हेपेटाइटिस जो हैं ये जानलेवा हो सकते हैं और इनका इलाज भी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है और बहुत महंगा भी होता है। इसके अलावा आप जब भी खाना खाएं तो अपने हाथ धोने की आदत डाल लीजिए। वैसे तो जब से कोरोना आया है तब से हम सभी लोग हाथ धोने लगे हैं, लेकिन अब धीरे-धीरे आदत ये छूटती जा रही है। तो आप खाना खाने से पहले साबुन से अच्छी तरीके से हाथ ज़रूर वॉश करें, इसका ख़ास ध्यान रखें। इसके अलावा आप अपने खाने में नॉन वेजिटेरियन आइटम्स को कम खाएं, फैट्स को कम खाएं, मिर्च मसाले कम लें और ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और इनको भी कच्चा ज़्यादा खाया करें, जिससे कि आपके लीवर के अंदर जो टॉक्सिन्स हैं वो एलिमिनेट हो सकें और आपका लीवर हेल्दी रह सके। Last but not the least, आपको फिजिकली एक्टिव भी रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे भी आपकी लीवर हेल्थ अच्छी बनी रहती है। दोस्तों, आपके लीवर को प्रोटेक्ट करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर एक बार लीवर डैमेज हो जाता है तो वापस से उसके रीजनरेट होने के चांसेस, उसको सही होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं और ये एक जानलेवा बीमारी बन सकता है। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ इस वीडियो को शेयर करिए ताकि और लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.